अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. कुछ वीडियो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको Virtual University के हवाले से कुछ अपडेट दी थी कि Virtual University की डिग्रीज़ भी अब saudi culture और Saudi Embassy से Attestation उनकी स्टार्ट हो चुकी हुई है। तो ना ही सिर्फ उनकी डिग्री जो कि ग्रेजुएशन या मास्टर या एमफिल की जो डिग्रीज़ होती थी, इसके अलावा जो Virtual University post graduate diploma या एक साल का diploma इशू करती थी, अब उनकी Attestation भी मुमकिन है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही एक तो दोबारा से तरीक़ेकार बताऊंगा कि Virtual University की डिग्री आपने कैसे अटेस्ट करवानी है, उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होंगे। तो और आपको एग्जांपल के साथ मैं दोबारा से एक डिग्री भी दिखाऊंगा जो कि अभी रिसेंटली इसी वीक में अटेस्ट होकर आई है, जो कि एक डिग्री नहीं थी, वो एक diploma था एक साल का। तो वो भी saudi culture और Embassy से कैसे वेरीफाई हुआ है उसकी भी डिटेल मैं आपको देता हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हमने बात करनी है Virtual University की डिप्लोमे के हवाले से, उनकी डिग्रीज़ के हवाले से कि saudi culture के लिए उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, वो कैसे अटेस्ट करवाई जा सकती है। तो कोई रिक्वायरमेंट में जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं Degree Attestation की saudi culture और Saudi Embassy में, उनमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। वो उसी तरह रिक्वायरमेंट्स है जिस तरह पहले से रिक्वायरमेंट्स चलती आ रही थी। दोबारा से मैं थोड़ा डिस्क्राइब कर देता हूँ उनको। तो सबसे पहले जो हमें ज़रूरत होती है वो होती है रिक्वेस्ट लेटर की। एक रिक्वेस्ट लेटर saudi culture को लिखा जाता है जो कि एम्प्लॉयर की तरफ से होता है, और वो letter Saudi chamber of commerce से अटैच होना चाहिए। उसके बाद एक रिक्वेस्ट लेटर लिखा जाता है Saudi Embassy के नाम पे, और वो रिक्वेस्ट लेटर भी Saudi Saudi culture chamber of commerce से अटेस्ट होना चाहिए। तीसरी चीज़ आ जाती है आपका जॉब कॉन्ट्रैक्ट कह लें, जॉब ऑफ़र लेटर कह लें, या एम्प्लॉयमेंट लेटर कह लें, या खाली कॉन्ट्रैक्ट कह लें, टाइटल कुछ भी हो, सैलरी का उसमें थोड़ा बहुत जिक्र हो, और उस लेटर को आपने चैम्बर ऑफ कॉमर्स और सऊदी फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाना है। याद रखें कि ये तीन चीज़ें आपको आपके एम्प्लॉयर की तरफ से मिलेंगी, पाकिस्तान से ये चीज़ें अरेंज नहीं होती। बहुत से लोगों का ये सवाल होता है कि शायद हम पाकिस्तान से ये डॉक्यूमेंट्स बनेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आपको आपका एम्प्लॉयर ही रेडी करके देगा। उसके बाद आ जाती है आपकी डिग्री जो कि hec foreign office से अटेस्ट होनी चाहिए, चाहे वो ग्रेजुएशन की डिग्री है, मास्टर की डिग्री है, एमफिल की डिग्री है, या पोस्ट ग्रेजुएट का diploma है, या Virtual University का वन ईयर का जो diploma है, क्योंकि जो Virtual University के डिप्लोमेज़ भी हैं वो भी hec के अंडर आते हैं। तो hec उनको जब अटेस्ट करता है तभी वो फॉरेन ऑफिस भी उसको अटेस्ट करता है। तो जो डिप्लोमेज़ इनके जितने भी हैं वो एक डिग्री की तरह ही प्रोसेस होते हैं। तो जो भी आपके पास पेपर है वो सबसे पहले जो डिग्री है या diploma है वो सबसे पहले hec से अटेस्ट करवाना है आपने, और उसके बाद आपने उसको फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाना है। अगर फॉरेन ऑफिस आपका जो 2019 से पहले का हुआ है, मैनुअल Attestation उसके ऊपर हुई है, तो उसको फॉरेन ऑफिस को आपको दोबारा से Attestation उसके ऊपर करवानी पड़ेगी क्यूआर कोड के साथ। अगर क्यूआर कोड से ही पहले से ही Attestation उसके ऊपर हुई है तो आपने उसका क्यूआर कोड स्कैन करके चेक कर लेना है कि आया उसका क्यूआर कोड काम कर रहा है, उसका डॉक्यूमेंट ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा। डिग्री होगी, डिग्री के बाद मार्कशीट होगी। मार्कशीट को अटेस्ट करवाना ज़रूरी नहीं है, अगर आप करवाना चाहते हैं तो आप अपने तौर पे उसको अटेस्ट करवा सकते हैं। एचईसी और फॉरेन ऑफिस से saudi culture मार्कशीट्स को अटेस्ट नहीं करती। उसके बाद फिर आ जाता है रेगुलर स्टूडेंट का लेटर। रेगुलर स्टूडेंट का लेटर आपको अपनी यूनिवर्सिटी से ही अरेंज करना होता है, कोई भी थर्ड पर्सन उसको अरेंज नहीं कर सकता, सिर्फ आप या आपका कोई फैमिली मेम्बर उसको लेटर को अरेंज कर सकता है। उस लेटर को अरेंज करने के बाद आपने उस लेटर को भी फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाना होता है। उसके बाद बारी आ जाती है यूनिवर्सिटी की वेरिफिकेशन की फ़ीस चलान फॉर्म। आपने अपनी यूनिवर्सिटी से राब्ता करना है और राब्ता करके उनको आपने ये बताना है कि आपने अपनी डिग्री saudi culture में attestation के लिए जमा करवानी है और saudi culture वाले बाय ईमेल आपसे वेरिफिकेशन लेंगे। उस वेरिफिकेशन का रिप्लाई करने के लिए आप जितनी भी फ़ीस चार्ज करते हैं आपने वो फ़ीस उनको saudi culture को सबमिट करवा देनी है और सबमिट करवाने के बाद उसकी जो स्लिप आपको मिलेगी, एक दो स्लिप इनकी यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको मिलती हैं, वो दोनों स्लिप आपने डिग्री के साथ अटैच कर देनी है। उसके बाद ये आ गई बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स आ गई। उसके बाद एक थोड़ा सा डिफरेंट प्रोसेस में आता है। अगर तो आप वीज़ा प्रोसेस करवाने के लिए ये attestation करवा रहे हैं तो इन सब डॉक्यूमेंट्स के साथ आपके पासपोर्ट ओरिजिनल रिक्वायर्ड होता है। अगर आप ऑलरेडी सऊदी अरेबिया में मौजूद हैं और आपका रेजिडेंस का कार्ड बन चुका है, इकामा आपका बन चुका हुआ है, तो उस सूरत में ये करना होता है कि आपके पासपोर्ट और इकामे की कॉपी को कंपनी अपने लेटर पैड के ऊपर प्रिंट आउट करती है। प्रिंट आउट करने के बाद उसके साइन और स्टैम्प करती है। उसकी एक कॉपी वो आपको देते हैं और दूसरी कॉपी उन्होंने saudi culture को सेंड करनी होती है। याद रखें कि saudi culture को जो पासपोर्ट और इकामे की कॉपी सेंड करनी है वो सिर्फ सऊदी अरब से ही की जा सकती है, पाकिस्तान से नहीं की जा सकती। बहुत से लोगों का ये सवाल होता है कि वो कोरियर पाकिस्तान से कर ले क्यों, ताकि उनकी कॉस्ट बच सके, आ, लेकिन वो ऐसा पॉसिबल नहीं है। चाहे आप कोई भी कोरियर सर्विस यूज़ कर लें, कोई भी चीप कोरियर सर्विस यूज़ कर लें जो पहुंच सके वहाँ पे, आ, लेकिन करना आपने कोरियर सऊदी अरेबिया से ही डायरेक्टली है, चाहे वो आप खुद से कर दें या आपका एम्प्लॉयर कर दे। तो दोबारा से मैं एक दफ़ा डॉक्यूमेंट्स के नंबर बता देता हूँ। सबसे पहले आपका आ गया request letter to Saudi culture, उसके बाद request letter to Saudi embassy, उसके बाद आपका जॉब कॉन्ट्रैक्ट, आपकी डिग्री, आपकी मार्कशीट, आपका रेगुलर स्टूडेंट का लेटर, यूनिवर्सिटी की वेरिफिकेशन की फ़ीस का चलान फॉर्म। अगर आप पाकिस्तान में वीज़ा प्रोसेस करवा रहे हैं तो आपका ओरिजिनल पासपोर्ट, अगर वीज़ा प्रोसेस नहीं करवा रहे हो, आप ऑलरेडी इकामा होल्डर हैं, तो पासपोर्ट और इकामे की अटेस्टेड कॉपी। ये इस टाइम मेरे पास एक डिग्री मौजूद है जो कि Virtual University की डिग्री है। मैं अगर आपको दिखा सकूँ, ये Virtual University की डिग्री है। असल में ये डिग्री नहीं, ये है diploma in computer sciences one year program. ये एक साल का diploma है जो कि Virtual University की तरफ से स्टूडेंट को इशू किया गया था, वो एक रेगुलर प्रोग्राम का उनके पास लेटर भी है। आप स्क्रीन के ऊपर ये diploma देख भी सकते हैं। ये फ्रंट साइड है और आप ये इसकी बैक साइड भी देख सकते हैं कि इसको HEC ने भी अटेस्ट किया है, फॉरेन ऑफिस ने भी अटेस्ट किया हुआ है और उसके बाद इसको आप saudi culture और Saudi Embassy ने दोनों ने इसको अटेस्ट कर दिया है। तो अगर आपके पास भी इस तरह का Virtual University का कोई भी diploma है, चाहे वो एक साल का है, दो साल का है, पोस्ट ग्रेजुएट diploma है, तो आप उसको भी saudi culture और Saudi Embassy से अटेस्ट करवा सकते हैं। Attestation का प्रोसेस में जो आजकल टाइम लग रहा है वो एटलीस्ट 28 वर्किंग डेज़ का टाइम होता है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ जल्दी रिप्लाई करती हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ जल्दी रिप्लाई नहीं करती। तो अगर जितनी जल्दी यूनिवर्सिटी रिप्लाई कर देती है, saudi culture उतनी जल्दी attestation को वाइंड अप कर देता है। तो उस सूरत में अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो डिग्री का प्रोसेस है वो हम लोग स्टार्ट करें और हम अगर आप ये सर्विस हमसे लेना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर के ऊपर WhatsApp पे भी राब्ता कर सकते हैं और वेबसाइट भी विज़िट कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे भी डिग्री के हवाले से तमाम डिटेल लिखी हुई हैं और रिक्वेस्ट लेटर के सैम्पल्स भी वहाँ पे मौजूद हैं, तो आप वहाँ से भी ये चीज़ें नोट कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। अल्लाह।